हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अपनी COMPUTER LAB में। आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं वो है कि हम किस प्रकार HTML की कोडिंग को किसी ऐप के माध्यम से अपने फ़ोन में क्रिएट कर सकते हैं या HTML को राइट कर सकते हैं। सो चलिए लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम Play Store में जाएंगे और Play Store में सर्चिंग बॉक्स में लिखेंगे हम N Writer HTML editor, जैसे कि मैंने सर्च कर रखा पहले। अब मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। ये मैंने इंस्टॉल करने की प्रोसेस स्टार्ट कर दी है और ये इंस्टॉल हो गया। क्योंकि ये थोड़े ही एमबी का है तो जल्दी ही इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद आप इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन पे क्लिक करके हमने इसको ओपन कर लिया और उसके बाद इसको हमें फ़ाइल एक्सेस करने के लिए अलाउ करना है। उसके बाद हम हमारा प्रोग्राम स्टार्ट कर सकते हैं। पहले इसका लेआउट देख लेते हैं, जो N Writer HTML app है उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। जो सबसे पहले सबसे लेफ़्ट कॉर्नर में थ्री लाइंस हैं, अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये हमें रिसेंट लिस्ट दिखाएगा। उसके बाद हमारा सॉफ्टवेयर का नाम है। उसके बाद जो प्लस का सिंबल है उससे हम नई फाइल क्रिएट कर सकते हैं। और जो फोल्डर का सिंबल है यहाँ से हम पुरानी फाइल को उठा सकते हैं कि हम हमने पुरानी फाइल कहाँ सेव की है। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैंने हेलो डॉट HTML का प्रोग्राम बनाया था, ये देखिए। उसके बाद अगर हमें कोई प्रोग्राम बना के सेव करना है तो नेक्स्ट फोल्डर से जो नेक्स्ट बटन है वहाँ से हम सेव फाइल, फाइल को सेव कर सकते हैं। उसके बाद अगर मैंने कुछ प्रोग्राम में राइट किया और मुझसे गलत हो गया और मुझे वापसी आना है तो मैं अंडो से उसे वापसी ला सकता हूँ। उसके बाद है थ्री डॉट्स, यहाँ से हम किसी भी चीज़ को कॉपी कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं, कट कर सकते हैं या सेव एज। ये हमारे एम एस वर्ड में फाइल मेन्यू की तरह काम करेगा। सेटिंग्स में जाके हम यहाँ फ़ॉन्ट साइज़ वगैरह की चेंजमेंट कर सकते हैं। ये था हमारा कुछ basic layout N Writer HTML का। अब हम इसके बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं कि हम प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे तो कैसे करेंगे, और आज हम पहला प्रोग्राम स्टार्ट करने वाले भी हैं। आइए सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हमने न्यू पेज लिया या न्यू फाइल को क्रिएट किया प्लस के बटन पर क्लिक करके। यहाँ मैंने लिखा, देखो इसके लिए स्पेशल सिंबल्स इन्होंने क्रिएट करके दे रखे हैं कीबोर्ड के अंदर ही, तो हमें बार-बार कीबोर्ड को चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और दूसरा ये हमें हेल्प भी करेगा जल्दी लिखने में। जैसे मैंने यहाँ लिखा एंगुलर ब्रैकेट स्टार्ट और एच, देखो ये जो एच से जो जो टैग हैं वो हमारे सामने आ जाएंगे। जैसे मैंने एच टी लिखा तो HTML हमारे सामने आ गया। इस पर क्लिक कीजिए, HTML लिखा गया। उसके बाद जो हमारा हेड टैग है उसको लिख लेते हैं हम।
हेड के अंदर हम मोस्टली टाइटल टैग को लिखते हैं, सो टाइटल लिख लीजिए। टाइटल लिखा गया, उसके बाद मैंने टाइटल में अपना चैनल का नाम दे दिया जिस पे हम अपना काम कर रहे हैं, अपनी COMPUTER LAB। उसके बाद मैंने इस टाइटल को क्लोज किया। जो थर्ड नंबर का सिंबल है कीबोर्ड में ऊपर, उसको एंगुलर ब्रैकेट्स प्लस साथ में जो स्लैश है उसको हम क्लोजिंग टैग बोलते हैं। वो ऑटोमेटिक जो टैग चल रहा है उसको साथ के साथ क्लोज करता चलेगा। जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, उसने टाइटल को क्लोज किया, उसके बाद हेड की बारी है, तो हमें कुछ राइट करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक उसको डिफ़ॉल्ट उठा लेगा। हेड को हमने क्लोज कर दिया, उसके बाद बॉडी टैग स्टार्ट किया, बॉडी लिखा और यहाँ मैंने लिखा हेलो how are you, और उसके बाद मैंने बॉडी टैग को क्लोज किया। उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो लास्ट टैग बचा है वो है HTML tag. फिर मैंने HTML tag को क्लोज किया और यहाँ से राइट कॉर्नर में थर्ड बटन से यहाँ से इस फाइल को सेव किया और यहाँ इस फाइल का मैंने नाम दे दिया lab dot H T M L। ये मैंने इस फाइल को सेव किया। उसके बाद देखिए कीबोर्ड के ऊपर जो प्ले बटन है, प्ले बटन से हमारी फाइल का, प्ले बटन से नीचे हमारी फाइल का नाम भी आ रहा है, जैसे कि दिखाया गया है lab dot H T M L। और यहाँ प्ले बटन से मैं इसको प्ले करूँगा तो हमारा आउटपुट हमारे सामने आ जाएगा। इस प्रकार हम फ़ोन की मदद से हमारे कोड को, HTML कोड को राइट कर सकते हैं और हम जो HTML का हमारा वर्क है वो इस ऐप की मदद से फ़ोन में कम्प्लीटली कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you and have a nice day.